इतना देखिए मुझे इतनी जो गुस्सा है ना ये इसलिए गुस्सा आ रहा है कि आखिर पिछले सत्तर साल है जो फंड है उस फंड का क्या हुआ? एक ऐसी पार्टी है जो बेआवाज़ों की आवाज़ है हमेशा इंसाफ की बात करती है।
हम्म। हम्म। सीमांचल के सभी साथियों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ इमरान रज़ा। बिहार विधानसभा चुनाव की सरगर्मियां धीरे धीरे अब तेज होने लगी है। ऐसे में आज हम ठाकुरगंज विधानसभा की बात करेंगे। यहाँ भी कैंडिडेट का जो है रुतबा अब धीरे धीरे फील्ड में आने लगी है। ऐसे में आज हम एक ख़ास मेहमान से आपको मुलाकात कराएंगे जो ठाकुरगंज विधानसभा के विधायक प्रत्याशी है और फील्ड में लंबे समय से ये तैयारी भी कर रहे हैं। ऐसे में क्या कुछ इनका विज़न है अपने विधानसभा क्षेत्र के लिए, अपने इलाके के लिए, और आखिरकार जो 10 साल के कार्यकाल में क्या कुछ इन्होंने देखा है उन पर भी हम आज बातचीत करेंगे। बातचीत हम आने वाला विधानसभा चुनाव को लेकर के करेंगे। तो आइए आज हमारे साथ हमारे खास मेहमान Asad Iqbal साहब है। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग अपने चैनल में मुझे मौका दिया। आ, कि आपने कहा कि आ, मैं विधायक नहीं भावी विधायक प्रत्याशी हूँ। अगर पार्टी आला कमान वो हमारा टिकट का फैसला करेगा कि टिकट
तो कहीं ना कहीं बातचीत का सिलसिला हम वहाँ तक भी जाएंगे, वहाँ तक भी लेके जाएंगे। लेकिन अब बातचीत का सिलसिला शुरू करने से पहले हम और हमारे जो व्यूअर्स हैं, हमारे जो दर्शक हैं और आपके विधानसभा क्षेत्र के जो लोग हैं, तो कहीं ना कहीं वो आपको जानना चाहेंगे कि आखिरकार असद साहब क्या है। तो सबसे पहले तो आप अपना परिचय हमारे व्यूअर्स को खुद से दे दें।
जी मेरा नाम हुआ मोहम्मद Asad Iqbal.
जी।
आ, घर हुआ बेतबाड़ी पदमपुर पंचायत ताराबाड़ी दिगल बैंक।
हम्म। हम्म।
आ, मैं तालीम के मैदान पे हूँ।
जी बिल्कुल, आपने इब्तिदाई तालीम कहाँ से हासिल की है?
जी मैंने अपनी इब्तिदाई तालीम अपने गांव के मदरसा से हासिल की। उसके बाद मैंने हमारा स्कूल गोपालपुर गया।
हम्म।
उसके बाद फिर वहाँ से मैंने katihar katihar चला गया।
जी।
उसके बाद फिर मैंने टेंथ रसल हाई स्कूल बहादुरगंज से किया।
हम्म।
उसके बाद फिर प्लस टू किशनगंज से, उसके बाद फिर मैंने दिल्ली से मास्टर्स डिग्री हासिल करके फिर अपने गांव आकर के तालीमी मैदान पे काम कर रहा हूँ। आज पूरे इलाके में कई तालीमी इदारा, स्कूल, मदरसा, कोचिंग, सिलाई सेंटर, कंप्यूटर सेंटर वगैरह चलाने का काम करता हूँ और इलाके को आगे बढ़ाने के लिए अपनी भूमिका निभा रहा हूँ।
चलिए, बड़ी खुशी की बात है, असद साहब जो है शिक्षा के क्षेत्र में बड़े लंबे समय से काम कर रहे हैं और करना भी चाहिए। और आज हम पूछेंगे कि असद साहब, आप सीधे लोग अगर पॉलिटिक्स शुरू करते हैं तो कहीं ना कहीं पंचायत से शुरू करते हैं, लेकिन आप सीधे विधानसभा से शुरुआत करने की सोच रहे हैं। आखिरकार ऐसी क्या बात है, आपको क्या ऐसा भविष्य दिख रहा है?
आ, हो सकता है किसी लोगों का सपना हो सकता है सिर्फ मुखिया एमएलए बनना, एमपी बनना। मेरा ऐसा सपना नहीं है। मेरा सपना है कि मैं इस इलाके को, मैं जब तक ज़िंदा हूँ, मैं अपनी जात से, मेरी जान से, मैं इस इलाके में कुछ ना कुछ बदलाव करूँ।
हम्म।
आप कहते हैं कि आपको किसी मुखिया या जिला परिषद से शुरुआत करना चाहिए। मैं आपको बताऊं, जब मैं दिल्ली में था और दिल्ली में एक हम लोगों का कमेटी, एक टीम था MUCC, Aligarh Muslim coordination committee. उस कमेटी के माध्यम से मौलाना असरारुल साहब मरहूम रहमतुल्लाह अलैह, उनके सरपरस्ती में, उनकी क़यादत में हम लोगों ने राहुल गांधी जी, मनमोहन सिंह जी, सोनिया गांधी जी, कपिल सिब्बल जी, जितने बड़े बड़े लीडर हैं उस वक्त के, उन सारे लोगों से मिल चुके हैं।
हम्म।
तो वो वो जो बड़ी जहाँ हिंदुस्तान की तकदीर और तस्वीर बदली जाती है, वहाँ जा कर के हम लोगों ने लीडरशिप किया है।
अच्छा अच्छा।
वहाँ जा कर के हमने अपनी टीम को लीड करने का काम किया है। तो हम लोग बखूबी जानते हैं कि अगर ठाकुरगंज विधानसभा के लोग अपनी मोहब्बतों से, अपनी प्यार से अगर हमें नवाजा और हमारी पार्टी अगर हमें टिकट देती है तो इंशाअल्लाह हम सारे लोग मिल करके पार्टी का गाइडलाइन और विधानसभा के सारे लोगों का सपोर्ट लेकर के सड़क से लेकर सदन तक लड़ाई लड़के इस इलाके की जो बदहाली और बेबसी है, जो लाचारी है इस इलाके में, पिछले सत्तर सालों से जो इस इलाके का बंटाधार करके इन पार्टियों ने जो रखा है, इनको मिल के बदलेंगे इंशाअल्लाह ताला।
हम्म हम्म। बहरहाल अगर बात करें असद साहब की, आप शिक्षा के क्षेत्र से सीधे पॉलिटिक्स में, और पॉलिटिक्स में आप क्यों इतना इंटरेस्ट रखते हैं, आखिरकार के राज क्या है?
देखिए, किसी भी इलाके को अगर आप आगे बढ़ाना चाहते हैं, वहाँ अगर विकास करना चाहते हैं, वहाँ डेवलपमेंट लाना चाहते हैं और उस इलाके में अलग अलग चीज़ कायम करना चाहते हैं तो आपको पॉलिटिकल एम्पावरमेंट होना पड़ेगा, क्योंकि विकास का जो भी काम होता है वो पॉलिटिक्स पॉलिटिशियन लोग करते हैं।
जी। हम्म।
अच्छा, अगर हमारा चाहे वार्ड सदस्य हमारा अच्छा नहीं हो, मुखिया, समिति, जिला पार्षद, पंचायती राज के जितने भी मेंबर्स हैं, वो लोग अगर अच्छे हम नहीं चुनते हैं तो फिर हमारा डेवलपमेंट का शुरुआत वहीं से होता है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद होता है आपका एमएलए और एमपी। एमएलए एमपी का काम होता है कानून बनाना और अपने विधानसभा के लोगों की आवाज़ को जाकर के विधानसभा में विधानसभा में रखना। आ, तो यही चीज़ का काम होता है।
तो आप अपने विधानसभा के बारे में क्या कुछ जानते हैं?
देखिए, हमारे विधानसभा के की बात बहुत कुछ जानते हैं। हमारे विधानसभा में ऊपर वालों का बहुत सारा बहुत खूबसूरत तोहफा दिया हुआ है हम लोगों को, बहुत सारी चीज़ों का।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
एक तो नेचुरल हम लोग बहुत, ये एरिया बड़ी खूबसूरत एरिया है, जहाँ हर तरह की, जहाँ हमारे यहाँ नदियों का तो जाल बिछा हुआ है और हमारे इस ठाकुरगंज विधानसभा में चाय पत्ती की खेती भरपूर मात्रा में होती है और यकीनन इस चाय पत्ती की खेती की वजह से इस एरिया का खूबसूरती बहुत ज़्यादा ही बढ़ गया है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
यकीनन हम लोग और कोई बाहर से लोग आते हैं तो हम लोग चाय पत्ती का बागान लोगों को घुमाने लेके जाते हैं। तो और उसके बाद अनानास की खेती ठाकुरगंज विधानसभा में प्रचुर मात्रा में होती है, केला की खेती बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है और मक्का की खेती भरपूर मात्रा में होती है।
अच्छा। जी।
तो ये ऊपर वाला उन्होंने इस ठाकुरगंज विधानसभा को बहुत सारी चीज़ों से नवाजा। लेकिन यहाँ और ये भी देखिए, ये भी अच्छी बात है कि यहाँ के लोगों ने जो वोट दिया तो यहाँ के जो मौजूदा विधायक हैं वो सत्ताधारी सरकार में रहे दो टर्म, इससे पहले वो मंत्री भी रहे और अभी सत्ता में है, सरकार में है, उनकी पार्टी सरकार में है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन इस ये जो सारी फसलें होती है, इन फसलों से मुता इनके लिए कोई प्लांट लगा सकते थे वो, चाहे वो अनानास प्लांट लगा सकते थे, टी प्लांट लगा सकते थे, केला फैक्ट्री डाल सकते थे, मक्का का फैक्ट्री डाल सकते थे, लेकिन कुछ नहीं किया।
जी। हम्म।
जो ये जो हम फसल तैयार कर रहे हैं, कुदरत ये जो तोहफा हमें दिया है।
लेकिन एक बात।
उसको औने पौने दाम पे हमको बेचना पड़ रहा है।
है ना असद साहब कि पूरे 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 बिहार में इस तरह की कोई प्लांट नहीं है।
देखिए पूरे बिहार में और सारे डिस्ट्रिक्ट में है, जाके देखिए आप नालंदा देखिए, सहरसा देखिए, नालंदा देखिए, गया देखिए, मुजफ्फरपुर देखिए, हाजीपुर वगैरह देखिए, वहाँ उस तरह की चीज़ें हैं।
हम्म। हम्म।
कहीं ना कहीं फैक्ट्री कारखाना कुछ ना कुछ तो है, लेकिन हमारे यहाँ तो कुछ भी नहीं है ना।
हम्म। हम्म।
मैं आपको बताऊँ, मैं गया गया था पिछले पिछले साल, वहाँ एक एजुकेशन सेमिनार सेमिनार में एक ब्लॉक में कई आईटीआई कॉलेज और पॉलिटेक्निक कॉलेज हैं, वहाँ डिग्री कॉलेज है, ट्रेनिंग कॉलेजेस हैं, लेकिन हमारे यहाँ क्या है बताइए?
हम्म।
कितने आईटीआई कॉलेज हैं, कितने डिग्री कॉलेज हैं, कितने पॉलिटेक्निक कॉलेज हैं, है ना?
हम्म। हम्म।
क्या है हमारे पास, कितने कारखाना है?
तो तो क्या लगता है कि आप जो मौजूदा विधायक है जो 10 साल से कार्य कार्यकाल में रहे हैं, तो क्या लगता है कि आपके हिसाब से कोई कुछ वर्क नहीं हो पाया, कोई विकास नहीं हो पाया है?
देखिए क्या विकास, आप भी एक पत्रकार हैं, आप लोग भी ठाकुर विधानसभा के गली गली में जाते हैं, क्या सड़कें सड़कों का हाल देखिए आप, कितना बुरा और खस्ता हाल है कि हमको सड़क अपने घरों तक जाने के लिए भी आज भी दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज़ादी के सत्तर साल बाद देखिए फोर जी लॉन्च हो चुका है, फाइव जी लॉन्च हो चुका है और लोग हेलीकॉप्टर में चढ़ के बाड़ा जाते हैं, लेकिन ठाकुरगंज विधानसभा के किसी नौजवान को आज भी ट्रैक्टर पर बैठ करके बाड़ा जाना पड़ता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये दुर्भाग्य है ना हमारा। हाँ, अब बिजली का भी बहुत बुरा व्यवस्था है, अब बिजली कटौती बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन फिर भी अभी बिजली का हाल बहुत अच्छा है।
अच्छा।
जब पिछले साल हम लोगों ने आंदोलन बिजली खिलाफ, बिजली विभाग के खिलाफ आंदोलन किया था, तो बिजली विभाग के लोग हेलीकॉप्टर से किशनगंज आना पड़ा उसको, और यहाँ का बिजली का जो जर्जर व्यवस्था था, खास करके दिघल बैंक बहादुरगंज का हाल तो बहुत अच्छा है माशाल्लाह अभी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसी तरह से हैं, तो क्या है बताइए आप, कौन सा चीज़? सरकारी हॉस्पिटल्स का हाल, हाल देखिए, ये जो आ, हर ब्लॉक में हेल्थ कम्युनिटी सेंटर बना है, कितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग बनी है, देख रहे हैं आप।
हम्म। जी जी जी।
उस बिल्डिंग बनाने में भी इतनी ज़्यादा घोटाला हुआ है, इतनी ज़्यादा उस पैसे का बंदर बांट हुआ है कि उसका ड्रेन सिस्टम भी, मैं आपको दिगल बैंक के हमारा जो हेल्थ कम्युनिटी सेंटर है उसका उसका आप टॉयलेट नहीं जा सकते वहाँ, टॉयलेट पानी से भरा हुआ है।
हम्म।
उसका जो ड्रेन सिस्टम है इतना गंदा तरीके से बनाया है कि पानी जाने का उसका रास्ता ही नहीं सही है।
जी जी जी।
इतनी बड़ी बिल्डिंग है ना वहाँ कोई ब्लड खून चेक करने का कोई व्यवस्था है, ना एक्सरे का कोई व्यवस्था है, ना दवाई है, ना वहाँ लेडीज़ का डॉक्टर है, ना बच्चे का डॉक्टर है, कुछ भी नहीं है। ये इतनी बड़ी बिल्डिंग क्या वो नुमाइश के लिए बना है? आज प्राइमरी जो हर पंचायतों में एक उप स्वास्थ्य केंद्र बना हुआ है, देखिए वहाँ क्या आज भी लोग जलावन रख रहे हैं, लोग मक्का का डांट ला के रखे हुए हैं, गोईठा जाके रखे हुए हैं, और जानवर लोग रहता है इस उप उप स्वास्थ्य केंद्र में, प्राथमिक उप स्वास्थ्य केंद्र में।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। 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 तो कहीं ना कहीं ना कहीं इसका जिम्मेदार जो है, जो जिम्मेदार सरकार को ठहरा रहे हैं।
ये सरकार में है तो यकीनन सरकार में जो लोग हैं उनको चाहिए था ना, उनको तो उनका उसीलिए हम लोगों ने उनको वोट दिया था।
हम्म।
और माननीय नीतीश कुमार जी का पिछले पंद्रह साल उनको हम लोगों ने दिया कि आप विकास कीजिए, और देखिए स्वास्थ्य सिस्टम का क्या बुरा हाल है।
अच्छा, खैर मान के मान के चलते हैं आप इसे सत्ताधारी को जो है कहीं ना कहीं जिम्मेदार ठहरा, लेकिन जिम्मा तो आप पर भी बनता है, इसलिए कि आप इस क्षेत्र के लिए अगर अपने ठाकुर विधानसभा के लिए आप अगर हिमायती कर रहे हैं, आप अगर आगे के भविष्य के बारे में सोच रहे हैं, तो कहीं ना कहीं सवाल आप भी पूछ सकते थे।
यकीनन हम आप इस बात को जानते हैं, सोशल मीडिया गवाह है और इस इलाके के लोग गवाह हैं कि मैंने मैंने खास करके हमेशा इस समाज के इन सारे मुद्दों को लेकर के आवाज़ बुलंद करने का काम किया है, चाहे कोई भी मुद्दा हो जाए।
हम्म।
सिर्फ ठाकुरगंज विधानसभा की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे सीमांचल लेवल के हमेशा मुद्दे को लेकर के उसको लड़ने का।
हम्म।
और किशनगंज में अगर आंदोलन का शुरुआत, अगर किशनगंज एजुकेशन मूवमेंट जो किशनगंज अलीगढ़ मुस्लिम की ब्रांच के बाद अगर किसी ने शुरुआत किया तो हम लोगों ने किया ना।
हम्म। हम्म।
आज अल्लाह का करम है कि सारे नौजवान आप अलग अलग हर जगह का युवा संगठन वगैरह वगैरह बना करके आज लोग बेदार हो रहे हैं, लोगों को फ़ायदा पहुँचा रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म।
उन लोगों ने शुरुआत हम लोगों ने किया।
हम्म।
मरवाड़ी कॉलेज के बच्चे जेल गए थे ना, हमारा कोई नहीं था उसमें, मेरे कोई जानने वाला तक नहीं था, दूर दूर तक जानने वाला नहीं था।
हम्म।
लेकिन हमने क्या किया था, सबसे पहले डीएम ऑफिस में डीएम ऑफिस के सामने में धरना प्रदर्शन करने का काम किया था और जगह जगह जाकर के आपका एजुकेशन करने का काम किया और एक सप्ताह के अंदर उन बच्चों को छुड़वाने का काम किया। हमने तो किया, मैं और लोगों की बात नहीं करता हूँ। मैं 2014 से आपका इस इलाके में आकर के शिक्षा पे और रोजगार पे काम कर रहा हूँ और किसान मजदूर के बच्चों को पढ़ाने के बारे में सोच रहा हूँ, क्योंकि मैं खुद एक किसान का बेटा हूँ।
हम्म। हम्म।
जब मैं पढ़ाई किया था तो मेरा बाप ज़मीन बेच करके ज़मीन बेच के मुझे दिल्ली में पढ़ाए थे।
हम्म।
तो मेरे अब अब्बा के पास इतना ज़्यादा ज़मीन था कि मुझे ज़मीन बेच के पढ़ा दिया। लेकिन और सारे किसान क्या करेंगे? क्या दो लाख तीन लाख रुपया दो लाख रुपया सालाना कोई किसान दिल्ली, हरियाणा या हिंदुस्तान के अलग अलग अच्छे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ा सकते हैं अपने बच्चों को?
हम्म। हम्म।
नहीं पढ़ा सकते ना। तो उनके पढ़ाने के लिए हमारे पास क्या सुविधा है सर? अब जितने भी उम्मीदवार के पास आप जाएंगे क्या बोलता है कि शिक्षा तो मेरे रूह में बसा हुआ है, भले मेरा पहला मैनिफेस्टो ही शिक्षा है। आज तक शिक्षा पे किसी भी बच्चा को एजुके मोटिवेशनल क्लास तक नहीं दिया। आज तक कभी किसी क्लासरूम में जाकर के किसी बच्चा को शिक्षा के बारे में दो शब्द समझाया नहीं। आज वो बंदा आदम शिक्षा पे बड़ी बड़ी बात कर रहे हैं। आज तक ये कोचिंग एक मकतब खोलने का काम नहीं किया। ऐसे लोग शिक्षा पे आप लोग बड़े विद्वान बन गए हैं और वो लोग बड़े बड़ा बड़ी बड़ी बात कर रहे हैं। लेकिन क्या बताइए, ईमानदारी के साथ मैं काम कर रहा हूँ, कई कोचिंग चलाने का काम कर रहा हूँ, आपको मैं इससे पहले भी बताया। तो हम तो हम ज़मीनी लेवल पे जुड़े हुए हैं।
हम्म। हम्म।
हमने शिक्षा पे शिक्षा से शिक्षा इलाके को शिक्षा से जोड़ने का काम कर रहे हैं, रोजगार से जोड़ने का काम कर रहे हैं। और इलाका का में जब भी कोई भी मुद्दा और कोई भी समस्या हो, Asad Iqbal उसको आगे बढ़ करके करने का काम किया। ये लोग आप सारे लोग इस बात का गवाह हैं।
खैर असद साहब, अब चुनाव की बात करेंगे। चुनाव के बाद में हम लेंगे कि ठाकुरगंज विधानसभा से AIMIM के बहुत सारे ऐसे दावेदार हैं, ऐसे में आप भी दावेदारी बड़े पूर्व जोर से कर रहे हैं, तो क्या लगता है कि इस दावेदारी में आपका कितना बड़ा ताल है? क्या आप इस दावेदारी को किस नज़र से देखते हैं? क्या लगता है आपको आने वाला विधानसभा चुनाव में क्या कुछ होने वाला है? इस विधानसभा का सीन क्या होने वाला है?
आ, बहुत मज़ेदार इस बार इलेक्शन होगा और आज़ादी के बाद पहली बार एक कुछ नया होने वाला है कि क्योंकि अब तक यहाँ तो दो ही एक धारा होती थी ना, एक एनडीए गठबंधन और यूपीए गठबंधन।
हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा।
और यहाँ के लोग हमेशा बीजेपी के खिलाफ वोट देने का काम किया है और बीजेपी के खिलाफ उसके उसके खिलाफ में जो लोग भी होते थे, चाहे वो कांग्रेस या आरजेडी, जो लोग भी होते थे उन्हीं को वोट देने का काम करता था।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज़ादी के बाद पहली बार बीजेपी के खिलाफ ना आरजेडी कांग्रेस को वोट देगी, AIMIM को, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी को इस बार ठाकुरगंज विधानसभा के लोग वोट देने जा रही है। सिर्फ ठाकुरगंज विधानसभा का नहीं, पूरे सीमांचल के लोग इस बार मूड बना लिए हैं AIMIM के साथ जाने के लिए और AIMIM को आ, को वोट देने के लिए पूरी प्लान कर चुके हैं।
अच्छा असद साहब, AIMIM को लोग वोट क्यों दे? आखिरकार कुछ तो विजन होगा, ऐसी कोई खासियत होगी AIMIM में?
देखिए, बिल्कुल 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 AIMIM एक ऐसी पार्टी है जो बेआवाज़ों की आवाज़ है, हमेशा इंसाफ की बात करती है, मजलूमों की आवाज़ उठाने का काम करती है।
हम्म।
और आज तक इस देश में जिसके साथ नाइंसाफ़ी हुआ है, जो लोग जिन लोगों को जो लोग दबे कुचले हैं, उनकी आवाज़ बुलंद करने का काम करते हैं हमारे बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब।
हम्म। हम्म।
और इस देश में सबसे ज़्यादा अगर किसी के साथ नाइंसाफ़ी हुआ है वो मुसलमान के मुसलमानों के साथ और ख़ास करके अक़लियत और दलित और महादलितों के साथ, ये उनकी आवाज़ बुलंद करने का काम करती है।
हम्म। हम्म।
और आप जो कह रहे हैं कि आखिर AIMIM पार्टी को क्यों वोट देगी इस बार बिहार विधानसभा और बिहार के लोग और सीमांचल के लोग, इसलिए वोट देंगे क्योंकि इसके पास पिछले सत्तर साल उन पार्टियों ने इन लोगों का, हमारे लोगों का सिर्फ शोषण किया है, इस्तेमाल किया है, इस्तेसाल किया है, इलाके को दिया कुछ नहीं है।
हम्म।
तो लोग इन लोगों से उब चुके हैं। अब आप कुछ नई टेस्ट लेना चाह रहे हैं, कुछ अलग अलग अंदाज में अलग चीज़ें लाना चाह रहे हैं, वो है ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी।
अच्छा, असद साहब का क्या विजन होगा चुनाव को लेकर के? क्या कुछ विजन लेकर के वो ज-, जनता के पास जाके वोट मांगेगी? क्या आधार होगा वोट मांगने का कि असद साहब को लोग वोट दे देंगे?
जी यकीनन हमारी पार्टी का जो भी मैनिफेस्टो होगा, हमारी पार्टी का जो भी मैनिफेस्टो होगा, उन मैनिफेस्टो को लोगों को घरों घर घरों तक, हर घरों तक पहुंचाने का काम करेंगे।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और मेरा जो विज़न है, अगर पार्टी आला कमान मुझे टिकट देती है, अगर मैं ठाकुर विधानसभा से AIMIM पार्टी का प्रत्याशी होता हूं, मैं अगर इलेक्शन लड़ता हूं, तो मेरे पास भी कुछ खाका है, मेरा भी कुछ विजन्स हैं, कुछ मेरे भी सपने हैं इस ठाकुर विधानसभा को लेकर, जो मैं आ, मैं अकेला नहीं, ठाकुर विधानसभा के सारे लोगों को लेके जो बदलना चाहता हूँ।
हम्म।
और मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ, ये कुछ मेरे साथियों को लगता है कि Asad Iqbal बड़ी फेंकने का बात करता है, बोलता है कि ये मोदी जी से भी आगे बढ़ गया।
हम्म। अच्छा, इस तरह के भी ताने सुनने को मिल रहा है आपको?
यकीनन मोदी जी तो जुमलेबाजी किए हैं, इसमें जी ताने को सुनने को मिल रहा है। मैं आपके सोशल मीडिया में ही दे, सोशल मीडिया में कमेंट्स वगैरह देखता हूँ। यकीनन मोदी जी इस देश के लोगों को जुमला देने का काम किए हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी जी। हम्म। हम्म।
लेकिन ये चीज़ सपना लोगों को क्यों लग रहा है, आप बताइए। क्या और जिला में हो सकता है? अगर मुजफ्फरपुर में हो सकता है, हाजीपुर में हो सकता है वो चीज़ें, गया में हो सकता है, क्या किशनगंज जिला में वो चीज़ें नहीं हो सकता है?
हम्म।
हो सकता है ना।
बिल्कुल।
आज हमारे कई कॉन्टैक्ट, कई लोग कॉन्टैक्ट में हैं जो लोग प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस वगैरह कायम करना चाहते हैं, private ITI college, private school, private degree colleges वगैरह यहाँ खोलना चाह रहे हैं, लेकिन उनको परमिशन, ये जो हमारे मौजूदा जितने भी एम एल है ना, ये लोग उन लोगों को परमिशन नहीं दिला पा रहे हैं गवर्नमेंट से, क्योंकि उन लोगों को इतना पीसी नहीं दे पा रहे हैं वो लोग, जिसकी वजह से वो लोग वो लोग परमिशन नहीं दिला पा रहे हैं।
हम्म।
तो अगर
तो आप यानी कि प्राइवेट, प्राइवेटाइजेशन की बात कर रहे हैं, निजीकरण की बात कर रहे हैं, तो शिक्षा में निजीकरण में थोड़ा सा कहीं ना कहीं होता है कि जो नॉर्मल तबके के लोग लोग होते हैं, जो गरीब तबके के लोग होते हैं, वो लोग फिर उस जो आपका विजन है उस विजन में वो लोग कैसे समाएंगे भाई?
देखिए एक चीज़ आपको बताएं, क्योंकि देखिए मैं सिर्फ प्राइवेटाइजेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि हम तो सड़क से लेके सदन तक इसके लिए लड़ाई लड़ने का तो काम करेंगे कि हमें यहाँ डिग्री कॉलेज दो, पॉलिटेक्निक कॉलेज दो, ट्रेनिंग कॉलेज दो।
जी। हम्म। हम्म, हम्म।
आज बताइए ना, नेहरू कॉलेज और मारवाड़ी कॉलेज का क्या हाल है, कितने फैकल्टीज़ हैं वहाँ।
जी। हम्म, हम्म।
जब हमारे वहाँ फैकल्टी नहीं होगा तो हमारे बच्चे वहाँ, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो क्या क्लास, आज तक किस किस स्टूडेंट्स को क्लास मिला है?
हम्म।
जब स्टूडेंट्स क्लास नहीं करेगा, क्लास में जाएगा नहीं, पढ़ेगा नहीं, तो वो गैस पेपर पढ़ के क्या उसके अंदर क्रांतिकारी पैदा होगा बताइए? क्या नॉलेज होगी उनको? गलती हमारे स्टूडेंट्स का है क्या, हम लोगों का है कि हमने कॉलेज खुला हुआ है, हमने गई नहीं, कॉलेज में क्लास नहीं है, वहाँ फैकल्टीज ही नहीं, नहीं, नहीं है, तो हमारे स्टूडेंट्स वहाँ जाके क्या करेंगे कॉलेज में?
हम्म। हम्म।
जब कॉलेज जाएंगे नहीं, बाज़ाब्ता क्लास लेंगे नहीं, तो फिर वो गैस पेपर पढ़ के ही ना एग्जाम क्वालिफाइड होगा, तो उसमें वो क्या कर सकते हैं, उसके वो बेहतर सोच नहीं सकते हैं, वो अच्छी अच्छी क्रांतिकारी कैसे कैसे हो सकते हैं? उसको क्रांतिकारी बनने के लिए आपको डीपली नॉलेज होना पड़ेगा, आपको इतिहास पढ़ना पड़ेगा। तो हम लोग को तो पढ़ा ही नहीं जा रहा है, हम लोग को तो अंधे में रखा जा रहा है, अंधेरा में रखा जा रहा है। तो यही चीज़ मैं प्राइवेटाइजेशन इसलिए कह रहा हूँ कि अगर प्राइवेट, आज आपके पास रुपया है, लेकिन आज अब अगर यहाँ लोग बीमार है, उसके पास रुपये भी हैं, अच्छे उसको अच्छी इलाज नहीं हो पा रही है, उसको सिलीगुड़ी और पुणे जाती है और वो लोग कसाई के जैसे वो लोग बैठा हुआ है, जो लोगों को वहाँ आदम एक तरह से मतलब काटने का काम कर रहा है, लोगों को लूटने का काम कर रहा है।
हम्म। जी। हम्म।
अगर हम लोगों के देख रेख में कोई अगर प्राइवेट मेडिकल कॉलेज ही खुल जाए, अच्छी हॉस्पिटल खुल जाए, तो वो हम लोगों के देख रेख और हम लोगों के मॉनिटरिंग में खुलेगा, तो वो एक सिस्टम के तहत चलेगा।
हम्म।
चाहे वो प्राइवेट स्कूल क्यों ना हो, प्राइवेट आईटीआई कॉलेज क्यों ना हो। अगर कोई लड़का प्राइवेट और प्राइवेट आईटीआई करके, प्राइवेट आईटीआई कॉलेज से, आईटीआई कॉलेज से अगर आईटीआई करके अगर विदेश में कहीं जाता है तो पचास हज़ार मिनिमम उसका स्टार्टिंग सैलरी होता है।
जी, जी, जी। हाँ।
तो अगर इस तरह की इंस्टीट्यूशन जब यहाँ होगी तो यहाँ लोगों का रोजगार भी खुलेगा, रोजगार भी खुलेगा और पूरे बिहार से अलग अलग जगह से यहाँ स्टूडेंट्स भी आएंगे।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
ये खाका है। मैं प्राइवेटाइजेशन की मैं जोर नहीं दे रहा हूँ, मैं प्राइवेटाइजेशन और गवर्नमेंट दोनों चीज़ें जब यहाँ होगा तो इलाका हमारा एक एजुकेशन हब बनेगा।
जी।
तो बाहर से आज हम लोग दिल्ली वगैरह जाते हैं ना, हमारे यहाँ के स्टूडेंट्स पटना और purnea आपका भागलपुर जाते हैं, आ, कोटा जाते हैं।
हम्म।
हम लोग वो हब अपने किशनगंज में बनाना चाहते हैं कि वहाँ के स्टूडेंट्स यहाँ आए, जब वहाँ के स्टूडेंट्स यहाँ आएगा तो किसी का बिल्डिंग रूम भाड़े पे लेगा, किसी का लॉज में रहेगा, तो ऐसे लोगों का इसमें रोजगार भी तो जुड़ा हुआ।
आपको क्या ऐसा लगता है कि 10 साल के कार्यकाल में मौजूदा विधायक जो है वो वो ऐसा समस्या कौन सा है जो आज तक वो टच नहीं कर पाया है, और जो जनहित के लिए था या फिर यूँ कहें कि जो असहाय लोगों के लिए था, जो मजबूर लोगों के लिए था?
देखिए, आज तक मैं मेरे नॉलेज में अब तक एक भी ऐसा कोई विधानसभा में क्वेश्चन हमारे मौजूदा विधायक द्वारा मैंने नहीं देखा है, मैंने कोई ऐसा वीडियोज़ नहीं देखा है। हो सकता है अगर दिए हो जो मेरे नॉलेज में नहीं है, लेकिन मैंने जितना अब तक, क्योंकि मैं सोशल मीडिया में काफ़ी एक्टिव हूँ, यूट्यूब वगैरह मैं डेली देखता हूँ, लेकिन आज तक मुझे हमारे विधायक जी का एक भी क्वेश्चन विधानसभा में नहीं हुआ।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
जब एक बच्चा जब तक रोता नहीं, एक छोटा सा बच्चा जब तक नहीं रोता, उनकी माँ उनको दूध नहीं पिलाती, जब तक आप बोलोगे नहीं, यहाँ की समस्याओं को आप विधानसभा में उठाने का काम नहीं करोगे, तो फिर वहाँ से आपको फंड कैसे मिलेगा?
हम्म।
बोलना पड़ेगा, लड़ना पड़ेगा, छीन के लाना पड़ेगा ना।
जी।
तो हमारे विधायक ने तो ये किया ही नहीं, क्या कुछ भी तो नहीं किया, क्या किया बताइए? आज ही आप ही बताइए, दस साल रहे ना वो विधायक, मंत्री भी रहे, कोई ऐसा अजूबा काम किया है जिसके लिए ठाकुरगंज विधानसभा के लोग उनको याद करें?
हम्म। हम्म।
है ऐसा कोई काम?
हम्म। बिल्कुल।
कोई ऐसा काम तो मेरे नज़र में नहीं है नुमाया काम कि वो मंत्री भी रहे और विधायक भी रहे और सरकार में भी रहे और एक अजूबा और नुमाया काम ठाकुरगंज विधानसभा में किए हैं जिससे आने वाले नस्ल, आने वाली पीढ़ी उनको याद रख सके।
हम्म। हम्म।
इतना देखिए, मुझे इतनी जो गुस्सा है ना, ये इसलिए गुस्सा आ रहा है कि आखिर पिछले सत्तर सालों से किया क्या आप लोगों ने?
गुस्सा है कि कॉन्फिडेंस है?
ये कुछ गुस्सा भी, कॉन्फिडेंस तो है ही है कि मैं इंशाल्लाह इन चीज़ों को लेकर आगे बढ़ेंगे, लेकिन गुस्सा इस बात का है कि क्या आप लोगों ने आप लोगों ने ये नहीं किया, क्या जो फ्लड फाइटिंग का जो बजट है, जो फंड है, उस फंड का क्या हुआ, कौन खा गया उस फंड को?
जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
आप जो, और वो जो एक स्कीम के तहत फ्लड बाढ़ निरोधी जो एक योजना है, उस योजना का पैसा कहाँ चला गया, कौन खा गया?
हम्म। हम्म हम्म
आखिर ये चीज़ कर सकते थे हमारे विधायक जी, लेकिन नहीं कहे। आप क्या कर सकते हैं? अब तो अब तो वो अब तो उसका वक्त भी ख़त्म हो गया कि उनसे आप आप डिमांड कर सकते हैं। डिमांड करने का वक्त तो रहा नहीं, लेकिन हम मौजूदा सांसद जी से डिमांड कर सकते हैं, मांग कर सकते हैं कि जहाँ जहाँ भी बाढ़ बाढ़ प्रभावित एरिया है, जहाँ नदी कटाव बहुत ज़्यादा हो रही है, प्लीज़ आप बाढ़ निरोधी स्कीम के तहत जो अक्टूबर में जिसका काम शुरू होता है, मई तक ख़त्म होता है, उस काम के तहत इलाके को देखिए और अभी जहां कटाव हो रही है फ्लड फाइटिंग के तहत उस पर अविलंब काम करवाइए।
हम्म।
क्या कहिएगा आखिर हम जनहित के देखिए यहाँ तो मुद्दे ही मुद्दे हैं।
जनहित जनहित के क्या मुद्दे हैं आपके?
सबसे पहला है कि यहाँ एजुकेशन, किसी भी इलाके को आप अगर आगे बढ़ाना चाहते हैं ना, डेवलप कराना चाहते हैं, तो वहाँ आपको, वहाँ के लोगों को पहले आपको एजुकेशन देना होगा, हथियार देना होगा।
जी।
एजुकेशन, एजुकेशन के बेसिस पे वो आ, आकाश तक पहुंच सकता है।
हम्म। हम्म।
तो मेरा पहला तो वही मुद्दा, मेरा प्रायोरिटी है। और कोई लोग बोले, वो मैं बोलता है कि मेरा नाम हटा दीजिए तो मैं एजुकेशन हूँ, लेकिन Asad Iqbal का रूह में तालीम बसा हुआ है। और हमने इसके लिए केरल भी गया, केरल का जो पूरे इंडिया में जो केरल का एजुकेशन सिस्टम जो सबसे अच्छा है, सबसे बेहतर है, वहाँ का एजुकेशन सिस्टम को देख करके भी आया और यहाँ आकर के उसको इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं अपने इंस्टीट्यूशंस में आकर के। तो हम तो काम कर रहे हैं, हम काम करने पे यकीन रखते हैं। बोलते भी बहुत ज़्यादा हैं, ये बात सच्चाई है, क्योंकि मैं काम करता हूँ इसलिए बोलता हूँ, इसलिए मेरे पास कंटेंट है।
हम्म हम्म
मैं थकता इसलिए नहीं हूँ कि क्योंकि काम करता हूँ तो कंटेंट है ऑब्वियसली मेरे पास, और बोलता भी उसी दबंगी की दबंगी दोहल के साथ हूँ और उसी दबंगी और ज़बरदस्त काम भी कर रहा हूँ इलाका में ज़मीनी तौर पे इंशाअल्लाह ताला।
चलिए, इसी के साथ, इसी दमखम के साथ बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, समय देने के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का।
तो ये थे हमारे साथ Asad Iqbal साहब, जो लंबे समय से शिक्षा के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं और एक युवाओं का आइडियल भी है। बहरहाल ये विधानसभा चुनाव फाइट करने जा रहे हैं। इसी के साथ अब आगे फिर हम आपको ऐसे ही कोई कैंडिडेट से मिलवाएंगे।